आईपेल 2021 निलामी में जिन खिलाडियों पर बड़ा दाव लगने की सम्भावना है उनमें आउस्टेलिया के तूफानी ओल राउंडर ग्लेल मैक्सविल भी एक है आईपेल निलामी में मैक्सविल का बेस्ट प्राइज दो करोड रुपे है इस साल निलामी से पहले किंग्जिलैंड पंजाब में मैक्सविल को रिलीस कर दिया था UAE में खेले गए आईपेल के तेरवे सीजन में मैक्सविल कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाये थे उनका बल्ला भी काफी शांत रहा था यहां तक अक्सर चकों की बारिश करने वाले मैक्सविल पूरे सीजन में एक भी चका नहीं लगा पाये थे हालकि इसके बाज उस्चिल्या के घरेलू T20 टूनामेंट में मैक्सविल का बल्ला जम कर बोला फॉर्म वापस पाथ चुके मैक्सविल इस बार IPL में रोयल चेल्जर्जर्स बैंकलोर का हिस्सा होना चाते है मैक्सविल जक्षन अफ्रिका के विस फो टक बल्ले बास एबी डिविलर्स को अपना आदर्श मानते हैं ESPN क्रिंक इंफो में छबी खबर के नुसार मैक्सविल ने कहा एबी मेरे आदर्शों में से एक है वे जिस तरह से खेलते हैं उससे देखना अच्छा लगता है SME टीम में और रॉंडर की जगे मैक्सविल भड़ सकते हैं मैक्सविल एक नमबर से साथ नमबर तक किसी भी क्रम में बले बासी करने में सक्षम है इसके लावा वे बैतरीन फिल्डर के साथ उप्योगी और स्पिनर भी है मैक्सविल ने विराट कोली की तारीफ की है उन्होंने का मैं विराट के साथ अच्छी तरह से मिलता हूँ विराट के अंडर खेलना अच्छा होगा और निश्यत रूप से उसके साथ बले बादी का आनंद लेंगे